स्वागत है आपका Free GK Quiz चैनल पे। मेरा नाम है Kiran Bhabar. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पूर्व मध्यकाल का दक्षिण भारत। इसका ड्यूरेशन है 650 ईस्वी से 1206 ईस्वी तक। कौन कौन से वंश पढ़ेंगे हम आज? पल्लव वंश, चोल साम्राज्य, राष्ट्रकूट, वातापी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य, कल्याणी के चालुक्य। इन सारी चीज़ों को मैंने फुल explain किया है। साथ ही साथ इससे रिलेटेड जितने भी डाउट्स होते हैं, एक्स्ट्रा फैक्ट्स होते हैं, सबको भी डिस्कस किया है। ठीक है, ये पार्ट फर्स्ट है। पार्ट जो सेकंड होगा उसमें हम इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होते हैं उनको हम कवर करेंगे। ठीक है, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे RRB हो, SSC, UPSC, Bank या फिर कोई भी कोई भी Government Exam की आप तैयारी कर रहे हो, तो इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए चैनल का नाम लिखा होगा Free GK Quiz, उसके सामने लिखा होगा रेड कलर में सब्सक्राइब, आप सिंपली उसको एक बार टच कर दें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लास्ट में ज़रूर लाइक करना। देखिए, पूर्व मध्यकाल, इसका ड्यूरेशन है 600 ईस्वी से लेकर 1200 ईस्वी तक। ठीक है, सिर्फ मध्यकाल नहीं बोल रहे हम, इसको पूर्व कह रहे हैं। पूर्व का मतलब देखिए बच्चों, प्राचीन काल हमने पढ़ लिया पूरा, उसके बाद हम पढ़ते हैं मध्यकालीन भारत के बारे में। ठीक है, प्राचीन प्राचीन काल भारत पढ़ लिया, उसके बाद आता है मध्यकाल भारत। उसके जो बीच का जो ड्यूरेशन होता है, ठीक है, उसको कहते हैं पूर्व मध्यकाल। क्या क्या कहेंगे? पूर्व मध्यकाल। ना ही ये पूरा प्राचीन में आता है और ना ही ये मध्यकाल में आता है। ठीक है, ये उनके बीच में लाई करता है। ठीक है, पूर्व मध्यकाल, इसका ड्यूरेशन यही है, फिक्स है, 650 ईस्वी से लेकर 1206 ईस्वी तक, इसलिए आपको ये याद रखना होगा ड्यूरेशन। उत्तर भारत का जो हिस्सा होता है उसको राजपूत काल कहा जाता है। ठीक है, इसको मैंने अच्छी तरह से explain कर दिया है। इससे पहले जो वीडियो आई है उसमें हमने पूरे मध्यकाल का उत्तर भारत अच्छी तरह से explain किया है। ठीक है, आज जो हम explain करेंगे वो दक्षिण भारत का होगा। ठीक है, जिसमें चोल साम्राज्य और बहुत सारे राज्य होंगे। ठीक, इतना आपको समझ में आ गया, ये चीज़ समझ में आ गई। जो ये ड्यूरेशन है पूर्व मध्यकाल, इसमें जो भारत का मैप है हम उसको दो हिस्सों में पढ़ रहे थे। एक जो ऊपर वाला है इसको हमने क्या कहा है, उत्तर भारत का राजपूत काल, और जो ये नीचे वाला जो हिस्सा है, ठीक है, दक्कन से हिस्सा लेकर पूरा ये जो दक्षिण भारत का जो हिस्सा है ये आता है दक्षिण भारत में। ठीक है, इसको आज हम पढ़ रहे हैं। चलिए सारी चीज़ों को मैं ध्यान से समझाऊंगी, अच्छी तरह से सुनना, समझना, ध्यान से समझना। ठीक है, एक एक वर्ड का एक अलग मीनिंग होता है, इसलिए आपको ध्यान से सुनना होगा, समझना होगा। ठीक, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गुप्त वंश के बाद हर्षवर्धन के अतिरिक्त कोई ऐसी शक्ति नहीं थी जो उत्तर भारत के राजनीतिक स्थिति को स्थिरता प्रदान कर सकती थी। ठीक है, गुप्त वंश, हर्षवर्धन, इसके बारे में बहुत अच्छी तरह से समझाया है आपको। थोड़ा सा और ओवरव्यू दे देती हूँ कि हम क्या पढ़ेंगे अभी। देखो, गुप्त वंश और हर्षवर्धन वंश आते हैं प्राचीन भारत में, ठीक है। उस समय क्या होता है कि एक अशोक सम्राट के बारे में हमने पढ़ा है जो मौर्य साम्राज्य होता है, अशोक सम्राट, फिर गुप्त वंश और ये हर्षवर्धन, यही तीन ऐसे शासक होते हैं जो उत्तर भारत का बहुत सारा हिस्सा हिस्सा जीतते भी हैं और उनके ऊपर एक साथ अधिकार अपना जमाए रखते हैं, ठीक है। और वहाँ पर एक स्थिरता प्रदान करके रखते हैं, मतलब कि वहाँ पर वो सारी सम, जो उनकी प्रजाएं जो होती हैं, जो उनके जो साम्राज्य राज, राज्य होते हैं उनके अंडर में, वो सब एक साथ काम करते हैं, ठीक है। अब देखिए, इस समय दक्षिण भारत के दो महत्वपूर्ण वंश कांची के पल्लव एवं बादामी या वातापी के चालुक्य वंश शासन कर रहे होते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि जब गुप्त वंश और ये हर्षवर्धन वंश जब ये शासन कर रहे होते हैं, उसी समय की बात अगर करें तो दक्षिण भारत वाले हिस्से में कांची के पल्लव और बादामी या वातापी के चालुक्य वहाँ पर भी अपना राज्य कर रहे होते हैं, ठीक है। उत्तर भारत के हिस्से को तो हमने पढ़ लिया अच्छी तरह से। अब जो हम पढ़ेंगे दक्षिण भारत की बात करते हैं, तो जब ये वंश चल रहे थे ना, गुप्त वंश और हर्षवर्धन वंश, उस समय ये ये वंश भी दक्षिण भारत में अपना राज्य जमा के रखे हुए थे, ठीक है। कांची के पल्लव, बादामी या वातापी चालुक्य, ये प्रमुख थे उसमें, ठीक है। और भी बहुत सारे वंश थे लेकिन ये प्रमुख थे, ठीक है। चलिए मैप में थोड़ा सा आपको समझा देती हूँ कौन सी चीज़ कहाँ पर लाई कर रही है। अगर आप इसको देखोगे तो कुछ समझ में आपको आएगा, ठीक है। ये देखिए, बात करते हैं अगर हम छठी से लेकर बारहवीं सदी तक, ठीक है। सदी का मीनिंग मैंने बताया आपको, मतलब सौ साल होता है। क्या होता है बच्चों? सौ साल, ठीक है। एक सदी मतलब होता है सौ साल। देखिए यहाँ पर है ये पांड्य, इधर है ये चोल, यहाँ पर है पल्लव, ठीक है। ध्यान रखना इन चीज़ों को। ये पल्लव यहाँ पर है, उसके नीचे है चोल, यहाँ पर है ये पांड्य, यहाँ पर है चालुक्य, ठीक है, जिसे वातापी के चालुक्य कहते हैं ना, वो यहाँ पर है। कल्याणी के चालुक्य यहाँ पर है, वेंगी के चालुक्य यहाँ पर है, ठीक है। ये जो चालुक्य चालुक्य है ना, ये सब अलग नहीं है, ये एक ही वंश के बच्चे हैं, ठीक है। जैसे काका के बच्चे होते हैं ना, काका के बच्चों, उनके बच्चों, उनके भी बच्चे, फिर उनके बच्चों की भी शाखाएं, उनके बच्चे, ठीक है, वही ये वंश करते हैं, ये वही यहाँ पर राज करते हैं, ये बहुत सारे सालों से कर रहे होते हैं, ठीक है। इसलिए अपनी एक अलग अलग जगह बना के रख लेते हैं। और ये यहाँ पर है राष्ट्रकूट, ठीक। इतना अगर आपको याद हो गया तो आप अब इसके बाद अच्छी तरह से समझ पाओगे। देखिए अगर आज की बात करें तो ये हिस्सा कहाँ आता है, ठीक है। मुंबई का महाराष्ट्र हो गया, ये पणजी का गोवा, इधर कर्नाटक, बेंगलुरु है ना, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यहाँ पे पौंडीचेरी, तमिल, केरला, ये चीज़ें यहाँ पर आती हैं, ठीक। चलिए अब सारे वंश के बारे में हम बात करते हैं। देखिए हर किसी के अंदर बहुत सारे वंश होते हैं, सबको डिस्कस नहीं करेंगे। इससे रिलेटेड जो वंश है, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिर्फ उसी को डिस्कस करेंगे। ज़्यादातर क्वेश्चन क्या बनते हैं कि किसने कौन सा मंदिर बनवाया है और कौन किसका लेखक है, ठीक है। ये सारी चीज़ें इस समय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। चलिए जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शासक है सिर्फ उन्हीं के बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहला आता है महेंद्र वर्मन, फिर है नरसिंह वर्मन, महेंद्र वर्मन द्वितीय, परमेश्वर वर्मन। देखिए मैंने द्वितीय का मीनिंग बताया आपको, प्रथम का मीनिंग भी बताया है। जैसे ये जो महेंद्र वर्मन प्रथम है, इसका ये पोता है जो द्वितीय के नाम से चलता है, ठीक है। नाम वही है लेकिन द्वितीय लगाएगा आगे, मतलब ये इसका क्या है, पोता है, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना। फिर कौन सा है वंश, फिर कौन सा राजा है, नरसिंह वर्मन द्वितीय, नंदीवर्धन द्वितीय, ठीक है। पल्लव वंश का अंतिम महत्वपूर्ण शासक था, उसका नाम था अपराजित वर्मन, ठीक है। ये जो ड्यूरेशन है अभी हम इसको आगे डिस्कस करते हुए चलेंगे। आप अगर इन ड्यूरेशन को याद रखोगे तो आपको याद करने में आसानी होगी, ठीक है। इनको बस आप ध्यान रखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। कांची के पल्लव वंश के विषय में प्राथमिक जानकारी हरिषेण के प्रयागप्रस्ति एवं हेंतसांग की यात्रा विवरण से मिलती है। अगर बात करते हैं कि कांची के पल्लव के बारे में अगर आपको जानकारी मिलती है तो वो कहाँ से मिलती है? हरिषेण की एक बुक है प्रयागप्रस्ति, वहाँ से मिलती है। और हेंतसांग एक चीनी यात्री है जो भारत का दौरे पर आया था, है ना, बौद्ध शिक्षा लेने के लिए आया था। उसकी यात्रा में जो एक उसने बुक लिखी है यात्रा करते समय, उसके विवरण से पता चलता है कि कांची के पल्लव भी हुआ करते थे, ठीक है। हरिषेण और हेंतसांग कौन है? ये हर्षवर्धन के दरबार में आए थे, ठीक है। हर्षवर्धन कौन है? वर्धन वंश का राजा है। संभवत पल्लव लोग स्वतंत्र राज स्थापित करने के पूर्व सातवाहनों के सामंत थे। सामंत मतलब क्या होता है, देखिए अब क्या होता है, ईस्वी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो सामंत थे इन्हीं की वजह से नए वंश की स्थापना हुई होती है। देखो अगर बात करते हैं, एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, तो जो सातवाहन थे इनके बारे में मैं explain कर चुकी हूँ पहले हमें प्रीवियस वीडियो में। तो जो सातवाहन थे इन्होंने बहुत बड़ा राज्य जीत रखा था, ठीक है। वो राज्य धीरे धीरे साम्राज्य बन गया, ठीक। बहुत सारे राज्यों को मिलाकर जो एक राज्य बनता है उसको साम्राज्य कहते हैं। तो एक अकेला राजा इन छोटे छोटे राज्यों में हर जगह पर अपनी निगरानी निगरानी नहीं रख सकते, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, राजा सामंत बना देते हैं। सामंत एक आदमी होता है, ठीक है। इस तरह से बहुत सारे सामंत बनाते हैं और ये सब सामंत क्या करते हैं, छोटे छोटे राज्यों में जाकर अपना राज करते हैं, ठीक है। और वहाँ की जो भूमि होती है उन भूमि से कर वसूलते हैं और वो कर लाकर किसे देते हैं, जो एक राजा है उनको लाकर देते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ आ गई। मतलब जो एक राजा है अकेला वो अपनी पूरी जगह को नहीं देख रेख कर सकता है, इसलिए ये सामंत बना देते हैं। और ये सामंत क्या करते हैं, वहाँ से कर वसूल के लेकर आते हैं जगहों से और राजा को देते हैं, ठीक है। तो होता क्या है कि अब ईस्वी में अगर बात करते हैं तो ज़्यादातर जो सामंत होते हैं यही धोखा दे देते हैं राजा को और धोखे से मारकर इनके जगह पर अपने वंश की स्थापना करते हैं। ले देखे एक ही मीनिंग है कि सामंत को कुछ भूमि का हिस्सा दे दिया जाता है और वहाँ पर ये अपना राज्य जमाते हैं। तो इनके मन में क्या आ जाता है, धीरे धीरे लालच आ जाता है कि हमें सिर्फ ये छोटी सी जगह मिली है, अगर हमें ये राजा के पूरा साम्राज्य अगर हमारा हो जाए तो कितना अच्छा हो। इसी लालच की वजह से ये सामंत क्या करते हैं, राजाओं को मार देते हैं और उनकी जगह पर आके बैठ जाते हैं। तो यही मतलब है कि जो ये पल्लव है ये पहले इन राजा सातवाहनों के राजा के सामंत हुआ करते थे, ठीक है। सातवाहन ने कुछ भूमि का हिस्सा दिया था पल्लव के एक इंसान को, ठीक है, जिसने पल्लव वंश की स्थापना की है, उसको एक ज़मीन का हिस्सा दे रखा था सातवाहन ने कि तुम यहाँ पर राज करना और मुझे यहाँ से लाकर कर देना। पर इसने धोखे से क्या किया, सातवाहन के राजा को मार दिया और अपने वंश की स्थापना कर दी, ठीक है। ईसा पूर्व की अगर हम बात करते हैं तो ईसवी पूर्व में क्या होता था कि राजा राजा आपस में लड़ते थे, ठीक है। लेकिन ईसवी सदी में क्या होने लगा, ज़्यादातर जो सामंत जो होते थे, है ना, जो ये राजा ही जो सामंत बना के रखते थे ना, जिसको यही धोखे से राजा को मार दिया करते थे। इनके प्रारंभिक अभिलेख प्राकृत भाषा में एवं बाद में संस्कृत भाषा में मिले हैं, ठीक है। दो लैंग्वेज का यूज़ हुआ है अभिलेख में, प्राकृतिक भाषा में और दूसरा संस्कृत भाषा में। चलिए, सिंह विष्णु, इनका ड्यूरेशन है 575 ईस्वी से 600 ईस्वी तक। इन्होंने क्या क्या किया, कौन से मंदिर बनवाए, कौन कौन सी पुस्तक इनके समय में लिखी गई, कौन से कवि इनके दरबार में थे, इनसे रिलेटेड ही क्वेश्चन आंसर आते हैं, ठीक है। पल्लव वंश का संस्थापक सिंह विष्णु। पल्लव वंश का संस्थापक कौन है? सिंह विष्णु है, नाम याद रखना। इसकी राजधानी कांची, तमिलनाडु में कांचीपुरम थी, ठीक है। तमिलनाडु में एक जगह है कांचीपुरम, वही इनकी राजधानी थी। इनको सिर्फ कांची कहा जाता था पहले, इसीलिए इनको कांची के पल्लव भी कहा जाता है। वह वैष्णव धर्म का अनुयायी था। किरातार्जुनियम के लेखक भारवी सिंह विष्णु के दरबार में रहते थे। क्या नाम है इन लेखक का, सॉरी इस बुक का नाम क्या है? किरातार्जुनियम, ठीक है, ये बुक का नाम है किरार्त किरातार्जुनियम, ठीक है। इसका लेखक है भारवी। ये सिंह विष्णु के दरबार में रहता था। क्वेश्चन भी आते हैं कि कौन किसके दरबार में था, कौन सा कवि किसके दरबार में हुआ करता था, ठीक है। महेंद्र वर्मन प्रथम, इसका ड्यूरेशन है 600 से लेकर 630 ईस्वी तक, ठीक है। मत विलास प्रहसन की रचना महेंद्र वर्मन ने की थी, ठीक है। ये राजा भी था और साथ में साथ ये रचनाकार भी था, ठीक है। तो महेंद्र वर्मन की बुक है, उसका नाम है मत विलास प्रहसन। महेंद्र वर्मन शुरू में जैन मतला, मत, मतावलंबी था, परंतु बाद में तमिल संत अप्पार के प्रभाव में आकर शैव बन गया, ठीक है। पहले अपनी सोच कैसे रखता था, जैनों जैसी सोच रखता था, लेकिन बाद में तमिल का एक संत है अपार, इसके प्रभाव में आया और शैव धर्म इसने अपना लिया, ठीक। नरसिंह वर्मन प्रथम, इनका ड्यूरेशन है 630 से लेकर 668 ईस्वी तक। महाबलीपुरम के एकाश्म मंदिर, जिन्हें रथ कहा गया है, ठीक है, इसको सुनना है, इससे क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं, का निर्माण पल्लव राजा नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। इनका ड्यूरेशन भी याद रखना 630 से लेकर 668 ईस्वी तक। नरसिंह वर्मन प्रथम, इन्होंने क्या करवाया, महाबलीपुरम में एक मंदिर है एकाश मंदिर, ठीक है, जिसको रथ भी कहा जाता है, उसका निर्माण इसने कराया था, ठीक है, एकाश्म मंदिर। ये क्वेश्चन आते हैं इसके ऊपर।
रथ मंदिरों की संख्या सात है। रथ मंदिरों में सबसे छोटा द्रौपदी रथ है, जिसमें किसी प्रकार का अलंकरण नहीं मिलता। जो सबसे छोटा वाला जो है रथ, द्रौपदी जिसका नाम है, उसके बारे में कुछ पता नहीं चला है कहीं भी, ठीक है। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि सात रथ है, कहीं कहीं पे आपको पांच पढ़ने के लिए मिल जाएगा। वातापी कुंड और महामल की उपाधि नरसिंहवर्मन प्रथम ने धारण की थी, ठीक। इसी के शासनकाल में चीनी यात्री हैंतसांग कांची आया था, ठीक है। हैंतसांग ये एक चीनी यात्री है, इसको याद रखना है, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आंसर बनते हैं, ठीक है। ये सबसे पहले किसके दरबार में आया था? ये हर्षवर्धन के दरबार में आया था और धीरे धीरे ये बहुत सारे राजाओं के दरबार में गए और सबके जगह जाकर, सारी जगहों पे जाकर इन्होंने अपनी यात्रा में सब बहुत सारे राजाओं के बारे में कुछ ना कुछ लिखा है, ठीक है। ये जो उपाधियाँ होती हैं, उपाधि मतलब देखिए, ये जब भी कोई युद्ध लड़ते हैं, अगर वहाँ पर विजय हो जाते हैं, जीत जाते हैं, तो ये एक उपाधि धारण कर लेते हैं, ठीक है। उपाधि मतलब एक पोस्ट समझ लो, ठीक है। जैसे अभी के टाइम में क्या होता है, प्रमोशन हो जाता है, पोस्ट चेंज हो जाती है, तो उस समय राजा क्या करते थे, इनको अपनी एक पोस्ट की तरह यूज़ करते थे, ठीक है। उपाधि समझ में आ रहा है आपको? उपाधि मतलब कुछ अच्छा किया इन्होंने, कुछ जीत लिया या फिर अपने खुद का राज्याभिषेक किया, तो इन्होंने एक उपाधि धारण कर ली। परमेश्वर वर्मन, इनका ड्यूरेशन है 670 से लेकर 700 ईस्वी। परमेश्वर वर्मन प्रथम शैव मतानुयायी था। मतानुयायी मतलब मैंने बताया है आपको, मत मतलब सोच है ना, तो शैव धर्म जैसी सोच ये रखता था। अनुयायी मतलब फॉलोवर, कि उस चीज़ को फॉलो करता था, ठीक है। ये धर्म है, जैसे जैन धर्म, बौद्ध धर्म है ना, वैष्णव धर्म, शैव धर्म, हिंदू हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, ईसाई धर्म, पारसी धर्म, ये जो धर्म होते हैं उसमें एक शैव धर्म भी होता है। लोकादित्य, एकमल, रणजय, अत्यंत काम, उग्रदंड, गुणभाजन आदि की उपाधियां ग्रहण की थी इन्होंने। मतलब इतने सारे युद्ध जीते, बहुत सारे युद्ध, और युद्ध हर एक एक युद्ध जीतने के बाद एक एक उपाधि धीरे एक एक करके इन्होंने धारण की, ठीक है। ज़्यादातर ये युद्ध जीतने के बाद ही उपाधियां लेते थे। इसने माललपुरम मामलपुरम में गणेश मंदिर का निर्माण करवाया, ठीक है। ये माललपुरम क्या है? यही महाबलीपुरम के नाम से जाना जाता है आज के तारीख में, ठीक है। महाबलीपुरम, तमिलनाडु का महामल्ली महाबलीपुरम। परमेश्वर वर्मन प्रथम विद्या प्रेमी भी था और उसने विद्या विनीत की उपाधि भी ली थी, ठीक है। नरसिंहवर्मन द्वितीय, अरबों के आक्रमण के समय पल्लवों का शासक नरसिंहवर्मन द्वितीय था। देखिए ये राजा आपस में लड़ रहे थे और साथ ही साथ विदेशी आक्रमण भी हो रहे थे, ठीक है। अरबों का आक्रमण, इसके बारे में बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। जो बाद में जो वीडियो आएगी उसमें हम सारी बात करेंगे, जितने भी विदेशी आक्रमण हुए हैं पूरा उनको ए टू जेड समझेंगे, ठीक है।
ताकि एक इमेज आपके दिमाग में बन जाए कि पहले कौन सा बाहर विदेशी आक्रमण हुआ था। सबसे पहला कौन सा विदेशी आक्रमण है, वो है ईरानी, ठीक है। उसके बाद आते हैं यूनानी, ठीक, हिंदी यूनानी, फिर शक, कुषाण, वो सब कंटिन्यू चलते रहते हैं। उसने राजा सिंह, राजाओं के सिंह, आग्र आग्रम प्रिय, शास्त्रों का प्रेमी और शंकर भक्त शिव का उपासक की उपाधियां धारण की थी, ठीक है। नेक्स्ट, उसने कांची के कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया, ठीक है। कौन सा मंदिर? कैलाशनाथ, है ना, याद रखना, कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण करवाया, जिसे राज सिद्धेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राज सिद्धेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। ये कहाँ पर है? कांची के कैलाश मंदिर, ठीक है, कैलाशनाथ। इसी मंदिर के निर्माण से द्रविड़ स्थाप स्थापत्य कला की शुरुआत हुई, ठीक है। द्रविड़ स्थापत्य, ठीक है, ये एक कला है। महाबलीपुरम में शोर मंदिर का निर्माण भी नरसिंहवर्मन द्वितीय ने करवाया, ठीक है। कौन सा मंदिर? शोर मंदिर। कांची के कैलाशनाथ मंदिर में पल्लव राजाओं और रानियों की आदमकद तस्वीरें लगी हैं, ठीक। दशकुमार चरित्र के लेखक दंडी नरसिंहवर्मन द्वितीय के दरबार में रहते थे, ठीक है। दशकुमार चरित्र ये एक बुक है, इसके लेखक है, उनका नाम है दंडी। ये कहाँ रहते थे? नरसिंहवर्मन द्वितीय के दरबार में रहते थे, ठीक है। ये दरबार में कौन सा कवि रहता था, इनके ऊपर क्वेश्चन जरूर बनते हैं। कांची के मुक्तेश्वर मंदिर तथा बैकुंठ पेरुल मंदिर का निर्माण नंदीवर्मन द्वितीय ने करवाया था, ठीक है। कांची में एक और मंदिर है मुक्तेश्वर मंदिर, ठीक है, तथा बैकुंठ पेरुमाल मंदिर का निर्माण, ठीक। प्रसिद्ध वैष्णव संत तिरुमंडली अलवर नंदीवर्मन द्वितीय के शासन समकालीन थे, ठीक है। ये वैष्णव संत है, सबसे ज़्यादा प्र, प्रसिद्ध है। इनका क्या नाम है? देखिए, तिरुमंड तिरुमंडगई, ठीक है, अलवार नंदीवर्मन द्वितीय के समकालीन था। समकालीन मतलब इसी के शासनकाल में ये भी था। अब पढ़ेंगे हम चोल साम्राज्य के बारे में। चोल साम्राज्य के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है संगम काल में, ठीक है। संगम काल में सिर्फ ये पढ़ा था कि उस समय कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी गई थी, जो पहली से लेकर तीसरी सदी तक हमने पढ़ा था, ठीक है। आज हम उसके आगे और कंटिन्यू करेंगे इसको। पूर्वी चोल, पहले के जो चोल थे वो पुहर उयेर इनकी राजधानी थी, ठीक है, उयेर। मध्यकालीन चौर में अभी में, उसके बाद तंजावुर गंगकोडे चोलपुरम इन्होंने अपनी राजधानी बनाई। स्थापना कब हुई इसको ध्यान रखना। पूर्वी चोल जो पहले के जो चोल थे वो 300 ईस्वी पूर्व है ना, तब इनकी स्थापना हुई थी। बाद में उनकी स्थापना एक और बार हुई। मध्यकालीन चोल का उदय वापिस होता है एक बार। देखिए पहले इन ये चोल साम्राज्य इन्होंने बनाया था, इनका पतन हो जाता है, लेकिन एक और बार ये वापिस उदय हो जाते हैं।
मध्यकालीन चोल का उदय 843 में होता है, ठीक है, और अंत कब जाकर होता है? 1279, ठीक है, 1279 ईस्वी में इनका अंत होता है, इसको याद रखना, ठीक है। ये दो बार इनका उदय होता है। चोल वंश के प्रमुख राजा कौन कौन से थे पढ़ लेते हैं। बहुत सारे राजा होते हैं लेकिन हम सिर्फ उन्हीं को पढ़ रहे हैं जिन्होंने कुछ खास काम किया हो और जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। परांतक प्रथम, इनका ड्यूरेशन है नाइन हंड्रेड सेवन से लेकर नाइन फिफ्टी फाइव ईस्वी, ठीक है, ये सारी चीज़ें ईस्वी में चल रही है। राजराम प्रथम, राजेंद्र प्रथम, राजेंद्र द्वितीय एवं कुलोत्तुंग प्रथम, ठीक, क्या नाम है इसका? कुलोत्तुंग प्रथम, ये लास्ट था। चोल साम्राज्य, चोल साम्राज्य के उदय में संबंध में जानकारी संगम युग तीसरी शताब्दी से मिलनी प्रारंभ होती है, ठीक है। संगम युग के ऊपर मैं वीडियो बना चुकी हूँ, भारत का इतिहास प्लेलिस्ट है, उसमें आपको मिल जाएगी। संगम साहित्य के दो चोल नरेश कारिकाल एवं कोचेन गनान, ठीक है, कोचेन गनान का वर्णन मिलता है। चोल साम्राज्य कोचेल मंडलम के नाम से भी जाना जाता था और यह पन्नोर और कावेरी नदियों के मध्य पूर्वी तट पर स्थित था, ठीक है। हमने देखा था मैप में ये कहाँ पर है, पोनौर और कावेरी नदी के बीच में है, ठीक है। मैप में आपको शुरू में ही बता दिया है। इसको क्या कहा जाता था, कोचोल मंडलम भी कहा जाता था। देखिए संगम युग में भी हम पढ़ चुके हैं चोल के बारे में, अभी आपको बताया ना इसका दो बार उदय होता है। संगम युग में भी इसके बारे में पढ़ा था और उसके काफ़ी समय बाद करीबन 500 सालों बाद इनका एक और बार उदय होता है, ठीक है। ये राजा वापस बनते हैं एक और बार। चोल साम्राज्य का अभ्युदय, अभ्युदय मतलब एक और बार बनना, ठीक है, धीरे धीरे वापस एक और बार राजा बनना, अभ्युदय का मतलब। चोल साम्राज्य का अभ्युदय नौवीं शताब्दी में हुआ और दक्षिण प्रायद्वीप का अधिकांश भाग इसके अधिकार में था, ठीक है। ये देखो, ये एक अभी इसको और डिस्कस करेंगे हम ध्यान से, बस आप इसको सुनो कि दक्षिण का जो प्रायद्वीप जो होता था उसका बहुत सारा हिस्सा भी इनके अंडर में ही आता था। मतलब कि श्रीलंका जो देखा है आपने, श्रीलंका के बाद का भी जो हिस्सा है ना, इधर जा रहे हैं नीचे की तरफ म्यांमार, और ये जो नीचे का जो हिस्सा आता है, ठीक है, नीचे की जो कंट्रीज आती है उनको भी इसने अपने अंडर में कर रखा था चोल साम्राज्य ने। क्यों? क्योंकि इसके पास नौसेना थी, नाव की एक अच्छी सेना हुआ करती थी। चोल राज शासकों ने श्रीलंका पर भी विजय प्राप्त कर ली थी और मालदीव द्वीपों पर भी इनका अधिकार था, ठीक है। मालदीव द्वीप आपको पता है, मैप में आप देखना, श्रीलंका आपको पता है, उन हिस्सों को भी इसने जीत रखा था। कुछ समय तक इनका प्रभाव कलिंग और तुंगभद्र दो आब पर भी छाया था, ठीक है। कलिंग आपको पता है मैप में कहाँ है, वहाँ पर भी इनका कुछ ना कुछ हिस्सा था, ठीक है।
इसके पास शक्तिशाली नौसेना थी और ये दक्षिण पूर्वी एशिया में अपना प्रभाव कायम करने में सफल रहा। ठीक है, दक्षिण पूर्वी एशिया आपको पता है ना, अगर मैप में हम ऐसे देखते तो ये उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, ठीक है, तो दक्षिण पूर्व मतलब यहाँ का हिस्सा, ठीक है, भारत का ये दक्षिण हिस्सा तो यहाँ पर है, लेकिन यहाँ से भी और नीचे का जो हिस्सा है ये तो समुद्री इलाका आ गया है ना, श्रीलंका, मालदीव, वो तो सब समुद्री इलाका आ गया, तो वहाँ पर भी इसने बहुत सारे हिस्से को जीत रखा था, अपना प्रभाव कायम कर रखा था। ठीक है, अच्छा खासा प्रभाव था इसका वहाँ पर। चोल साम्राज्य दक्षिण भारत का निस्संदेह सबसे शक्तिशाली साम्राज्य था। ये सबसे ज़्यादा शक्तिशाली साम्राज्य अगर कोई माना जाता था उस टाइम तो ये चोल साम्राज्य था। करीब दो शताब्दियों तक अर्थात बारहवीं ईस्वी के मध्य तक चोल शासकों ने न केवल एक स्थिर प्रशासन दिया, कला और साहित्य को बहुत ही प्रोत्साहन दिया। ठीक है, दो सदी तक चला है इनका, मतलब 800 से लेकर पूरा बारह बारह सौ तक। ठीक है, 1200 तक इन्होंने राज किया। कुछ इतिहासकारों का मत है कि चोल काल दक्षिण भारत का स्वर्ण युग था। ठीक है, इसको याद रखना, दक्षिण भारत का स्वर्ण युग कौन सा था? चोल काल। ठीक, देखिए अब इनके बारे में हम बात करते हैं कौन कौन से शासक थे इसमें। विजयालय, इनका जो सन है वो है 850 ईस्वी। ठीक, 850 ईस्वी में विजयालय ने तंजोर पर कब्जा कर लिया था। ठीक है, वह पल्लवों का सामंत था। देखिए मैंने बताया ना, पहले सातवाहनों के सामंत थे कौन? पल्लव। ठीक है, सातवाहनों को हराकर ये पल्लव वहाँ बैठे। अब इन पल्लवों को हराकर कौन बैठे हैं? ये चोल साम्राज्य बैठा है वहाँ पर। ठीक, ये चीज़ आपको समझ में आ रही है, दिमाग में एक इमेज बन रही, कब किसके बाद कौन आया। ठीक है, ये भी इनके सामंत थे। मैंने बताया ना, अब यहाँ राजा राजा तो इतने लड़ते तो थे, लेकिन ज़्यादातर उनके हिस्से पे कौन राज कर बैठता था? सामंत कर बैठते थे। सामंत कौन है एक और बार बता देती हूँ। जैसे पल्लव राजा है, ठीक है, इसके अंडर में बहुत सारा ज़मीन है, बहुत सारी ज़मीन है, ठीक है, इतना बड़ा साम्राज्य है, बहुत सारी ज़मीन है, हर किसी ज़मीन से वो कर वसूल नहीं सकता। तो ये क्या करता है, कुछ लोगों को वहाँ पर नौकरी पे रख लेता है, है ना, एक तरह से मान लेते हैं नौकरी पे रख लेता है, तो वो एक सामंत कहलाते हैं जो उस भूमि के हिस्से पर ध्यान रखता है और राजा को वहाँ से कर इकट्ठा करके देता है। धीरे धीरे इन्हीं सामंत के मन में पाप आ जाता है और ये राजाओं को ख़त्म कर देते हैं और अपने वंश का वहाँ पर नया स्थापना करते हैं, नए वंश की। ठीक, ये चीज़ समझ में आ गई। तो पल्लवों के ही ये सामंत हुआ करते थे चौल। ठीक, उसने तंजईकोंडा और पारकेसरी की उपाधियां धारण की और तंजोर में अपनी राजधानी बनाई। ठीक, जैसे ही ये जो सामंत था चोल सामंत, इसने जैसे ही पल्लवों को हराया तो कौन कौन सी उपाधि इन्होंने धारण की, वो थी तंजईकोंडा और पारकेसरी।
आदित्य प्रथम के शासनकाल में चोलों ने स्वयं को पल्लवों से मुक्त कर लिया था। अब देखिए, ये अगर ये सामंत है, देखिए सामंत है तो ये कहीं ना कहीं ये राजा के अंडर में ही है, ठीक है, लेकिन ये कुछ समय तक तो इन राजाओं के अंडर में रहते हैं, लेकिन एक समय ऐसा भी आता है कि ये इनसे अपने आप को मुक्त कर लेते हैं पूरी तरह से, ठीक है। और ज़्यादातर ऐसा भी होता था कि जैसे ये राजा ने इसको कुछ हिस्सा दिया ज़मीन का, तो ये क्या करता था, धीरे धीरे उस ज़मीन पर अपना ही अधिकार जमा लेता और वहाँ पर अपने वंश को नया नई स्थापना कर लेता और राजा को बोल देता कि अब ये सिर्फ मेरा ही हिस्सा है, ठीक है, मुक्त कर लेता उसके राजा के जो साम्राज्य होता है वहाँ से उस हिस्से को मुक्त कर लेता है और कहता था कि अब ये मेरा ही हिस्सा है, चाहो तो लड़ लो, ठीक ऐसा। तो जो आदित्य जो पहला था उसने ही अपने पूरे ये जो चोल का वंश था उसको पल्लवों से मुक्त कर लिया था, ठीक है, आदित्य प्रथम ने। उसने पल्लव राजा अपराजिता को हराया व संपूर्ण टोंडई मंडलम पर नियंत्रण सुनिश्चित किया। उसने गंग और पांड्य को भी हराया था, ठीक है, और भी वंश थे उस समय, गंग भी थे, पांड्य थे, उनको भी इसने हराया था आदित्य प्रथम ने। परांतक प्रथम की बात करते हैं, इसका ड्यूरेशन था 907 से लेकर 955। इसने क्या किया, देखिए परांतक प्रथम को मंदुरेकोंडा भी कहा जाता था। वल्लोर के युद्ध में उसने सिंघलों को हराया और मुदेर पर कब्जा कर लिया, ठीक है। सिंघेल भी उस समय थे, सिंघलों की राजधानी थी मुदेर, वहाँ पर इसने उनको हरा दिया और उनकी राजधानी को अब्जा बन, अपनी बना ली, ठीक है। तक्कोलम के युद्ध में राष्ट्रकूटों और गंगों की सम्मिलित सेना ने परांतक प्रथम को परास्त कर दिया। अब उस समय क्या होता था कि कोई दूसरा राजा किसी दूसरे राजा की मदद लेता और सामने वाले को हराता, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ, राष्ट्रकूटों और ये गंग ये दोनों आपस में मिल गए और इनकी सेना ने परांतक प्रथम को हरा दिया, ठीक है। ये चोल का राजा है परांतक प्रथम। परांतक प्रथम के उत्तर मेरूर अभिलेखों से चोलों के स्थानीय प्रशासन का पता चलता है, ठीक है। कौन से अभिलेख से? उत्तर मेयूर, उत्तर मेयूर, ठीक है, उत्तर मेरूर अभिलेख से पता चलता है इनके स्थानीय प्रशासन का। चलिए राजराजा प्रथम है ना, ये इंपॉर्टेंट है, इसका ड्यूरेशन है 985 से 1014 तक ईस्वी, है ना। राजा राज राजा प्रथम ने अरुणमोजी वर्मार, मुमादी जयकोंडा, मार्तकांड चौल, मुंदम्बी चौल, केरलनाथ, सिंहलांताक, पांडुल कुलशिनी आदि उपाधियां धारण की थी। उपाधियों का मीनिंग मैं आपको बता चुकी हूँ, मतलब इसने कहीं ना कहीं इतनी सारी लड़ाइयाँ लड़ी, सब में जीता, तब जाकर इसने उपाधि इनको बनाया, ठीक है।
जिस भी लड़ाई को लड़ते जीत जाते तो ये उपाधि धारण करते। उसने चैर, चालुक्य और गंगों को हराया, ठीक है, गंग भी थे उस समय। देखिए अब इस इन्होंने क्या किया, उसने मुदेर पर कब्जा किया और उत्तरी श्रीलंका पर कब्जा कर पोलोनारुबा रुआ को अनुराधापुर के स्थान पर राजधानी बनाया। उसने मालदीव को भी जोड़ा। देखिए इनके पास नौसेना थी, ठीक है, नौसेना थी। ये नौका जो होती है ना, उससे ये युद्ध किया करते थे। एक जगह से दूसरी जगह जाते समुद्री रास्ते से और वहाँ जाकर युद्ध करते और उस जगह को भी अपना हिस्सा बना लेते। तो उसने क्या किया, श्रीलंका पर, पहले श्रीलंका की वहाँ पर राजधानी हुआ करती थी अनुराधापुर, उसके स्थान पर इसने पोलोनारुवा को राजधानी बनाया और उस जगह पर अपना राज स्थापित किया। उसने तंजोर में वृद्धेश्वर शिव मंदिर बनवाया, जिसे राजराजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, राजराजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है। तंजोर में कौन सा मंदिर है, बृहदेश्वर शिव मंदिर, ठीक है, जिसे राजराजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। वैगी के राजा की पुत्री से विवाह करने के उपरांत इसे इसके शासकों को वापस कर दिया, ठीक है। वैगी ये कौन है, चालुक्य का राजा है, ठीक है, एक चालुक्य का राजा है। उससे इसने क्या किया, अपनी पुत्री का विवाह कर दिया और वहाँ वहाँ जो उसके शासक को इन्होंने बंदी बना रखा था उनको वापस उसने कर दिया, ठीक है। एक शादी का उन्होंने रिश्ता बनाया था अपने शासकों को वहाँ से छुड़वाने के लिए। उसने भूमि का सर्वेक्षण करवाया और राजस्व राजस्व व्यवस्था को पुनर्व्यवस्थित किया, ठीक है। उसके बाद राजेंद्र प्रथम, ठीक है, इनका ड्यूरेशन है 1014 से लेकर 1044। ये राजा बना। उसने श्रीलंका पर पूर्ण विजय प्राप्त कर ली और इसके शासक महिंद्रा को चोल की राजधानी में लेकर आ गया। उसने एक नया राज्य बनाया जिसकी राजधानी मुद्दे मुदुरे थी, ठीक है, मुदुरे। उसने उत्तर में अभियान चलाकर पाल शासक महिपाल प्रथम को हराया, ठीक है। इसने एक शासक अभियान चलाया था जिस अभियान में ये बहुत सारे राज्यों को जीतना चाहता था, तो वहाँ पर इसने पाल के शासक महिपाल प्रथम को भी हराया और उसकी राजधानी को भी अपना बना लिया। उसने गंगोईकोंड चोल की उपाधि धारण की और नई राजधानी गंगई चोलपुरम बनाई। देखिए इनकी कोई एक राजधानी नहीं होती थी, ये बार बार अपनी राजधानी बदलते रहते थे, ठीक है। उसके शासनकाल में उसके पुत्र राजाधिराज ने पांडव और चेरों के एक विद्रोह का दमन किया था। विद्रोह का दमन करना मतलब विद्रोह को दबाना, ठीक है। इसी के शासनकाल में उनका पुत्र राजाधिराज, ठीक है, इसने पांडव और ये जो चेर थे, है ना, ये विद्रोह करने लग गए थे, तो इनका दमन किया था, मतलब उसको दबाया था उस विद्रोह का। राजाधिराज प्रथम ने यादगीर में एक जय स्तंभ लगवाया, ठीक है, इसकी यादगिरी में एक इसने क्या लगवाया है, जय स्तंभ भी लगवाया है।
उसने विजय राजेंद्र की उपाधि धारण की। वह चालुक्य राजा रामेश्वर से लड़ते हुए कोपम के युद्ध में मारा गया। ठीक है, राजेंद्र द्वितीय ने सामेश्वर को हरा दिया और कोल्हापुर में एक जयस्तंभ लगवाया। ठीक है, ये जब भी हारते थे या जीतते थे तो कुछ ना कुछ ये करवाते थे। ठीक है, तो जैसे ही जीतते थे तो एक उपाधि धारण करते थे और ये एक जयस्तंभ भी कभी कभार लगवा देते थे। अधिराज अधिराजेंद्र को कई विद्रोहों का सामना करना पड़ा और एक विद्रोह का दमन करते हुए मारा गया। ठीक है, देखिए जो सबसे पहला जो उनका राजा था विजयापाल विजयालय, ठीक है, इसने विजयालय ने ही चोल साम्राज्य की स्थापना की थी, है ना। और बीच में फिर इनकी बेटी की शादी कर दी थी कहाँ, वैगी के राजा के साथ। तो उसके बाद के जो शासन चला था उसको चोल चालुक्य शासन के नाम से भी जाना था। इसी के साथ विजयालय द्वारा स्थापित क्रम समाप्त हो जाता है, जो इसके जो वंश चलते हैं वो सब समाप्त हो जाते हैं। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद पूर्वी चालुक्य वैगी के का कोलुतुंग द्वितीय राजा बना। ठीक है, अब यही जाकर यही लोग बाद में जाकर चालुक्य वैगी के राजा बन जाते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ रही है। उसने वैगी और चोलों का एकीकरण किया और इसलिए बाद में यह समय चोल चालुक्य इतिहास कहलाया। ठीक है, जो हम पढ़ते हैं ना वैगी चालुक्य, अभी हम पढ़ेंगे, ये इसका राजा ही वही होता है कोलुतुंग। ये कहाँ से आया होता है, ये चोल से आया होता है। ठीक है, चोलों का ही ये एक वंश रहता है। उसने युद्ध छोड़कर शांति के लिए प्रयास किया। उसे संगमत वीरता या चुंगी समाप्त करने वाला कहा जाता था। उसने श्रीलंका को स्वतंत्र कर दिया। 1077 में उसने एक राजदूत चीन भेजा। प्रसिद्ध लेखक कंबन उनके दरबार की शोभा हुआ करता था। ठीक है, क्या नाम है, कंबन। ठीक है, अब राष्ट्रकूट के बारे में पढ़ते हैं। इनके प्रमुख शासक कौन कौन से थे। पहला है दंती दुर्ग, इनका ड्यूरेशन है 736 ईस्वी से 756 ईस्वी। देख रहे हो आप, ड्यूरेशन से पता चल रहा है ये उसी समय के हैं जब ये आपस में लड़ रहे थे। ठीक है, ये आसपास ही हो रहे थे। कृष्ण प्रथम, ध्रुव धारावर्ष गोविंद तृतीय, अमोघ वर्ष प्रथम, कृष्ण द्वितीय, इंद्र तृतीय, कृष्ण तृतीय। ठीक है, कहाँ कहाँ से चले ये वंश देखिए, जो सबसे पहला था 735 से लेकर इसने 756 तक अपना राज्य किया। उसके बाद जो सबसे लास्ट वाला था उसने 975 से लेकर 982 ईस्वी तक अपना राज्य संभाला। ठीक है, प्रथम था वो था दंती दुर्ग और आखिरी वाला था इंद्र चतुर्थ। आप नाम याद रखना कौन सा किस वंश में आ रहा है।
एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था, ठीक है, ये याद रखना आप। एलोरा एलोरा के जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण है वो कृष्ण प्रथम ने ही करवाया था, ठीक है। राष्ट्रकूट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनना। राष्ट्रकूट राजवंश का संस्थापक दंतीदुर्ग 752 ईस्वी था, ठीक है, दंतीदुर्ग ही ने इसकी स्थापना। अभी देखिए, शुरुआत शुरुआत में वे कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के अधीन हुआ करते थे, ठीक है। जो ये चालुक्य के जो राजा थे ना, सबसे पहले शुरुआत में ये इनके ही अधीन में काम करते थे, मतलब ये इनके कुछ अधिकारी हुआ करते थे या फिर छोटा कुछ राजपाट इनका संभाला करते थे, ठीक है, राजाओं का। और ये यही लोग जो यही है जो राष्ट्रकूट जो बाद में इन चालुक्य को हराकर उनकी जगह पर आकर बैठ जाते हैं, ठीक है। इसकी राजधानी देखिए, ये चालुक्य के बारे में बता दूं आपको, ये जो चालुक्य जो इतने सारे हम वंश पढ़ेंगे, वैगी वैगी वातापी, वैगी, कल्याणी, ये जो तीन हम जो पढ़ेंगे ना, उनके बीच में ड्यूरेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। ये बीच में एक बार समाप्त हो जाते हैं, फिर वापस आते हैं, फिर समाप्त हो जाते हैं, फिर वापस आते हैं, ठीक है। जो सबसे पहले वाले जो रहते हैं ना, बादामी वातापी, जिसे बादामी वातापी चालुक्य भी कहते हैं, उन राजाओं को ये हराकर राष्ट्रकूट उनकी जगह पर आ जाता है, ठीक है। इसकी राजधानी मनकीर या मान्यखेत वर्तमान मालखेड़ शोलापुर के निकट थी, ठीक है। ये प्लेस का नाम है, ये इनकी राजधानी हुआ करती थी, है ना। मान्यखेत ये याद रखना, ये बार बार अपनी राजधानी नहीं बदलते हैं। ये देख रहे हैं आपको एलोरा के मंदिर, कैलाश मंदिर, ठीक है, ये राष्ट्रकूटों ने ही बनाया था, ठीक है। ये देख रहे हैं आपको, ये पत्थर काट के बनाए गए हैं, ये बड़े बड़े जो पत्थर चट्टाने होती थी ना, उनको पूरा काट कर बनाया गया है, है ना। याद रखना, एक और बार मैं आपको पढ़ा देती हूँ, यहाँ पर क्वेश्चन आएगा। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था और कृष्ण प्रथम किस वंश का है? यह है राष्ट्रकूट राजवंश का, है ना, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ये चीज़ें इसमें ज़्यादातर इंपॉर्टेंट याद रखने की। ध्रुव राजकूट वंश का पहला शासक था जिसने कन्नौज पर अधिकार करने हेतु त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया, ठीक है। त्रिपक्षीय संघर्ष आपको बता चुकी हूँ, थोड़ा सा और बता देती हूँ। मैं भाग लिया था और प्रतिहार नरेश वत्तराज एवं पाल नरेश धर्मपाल को पराजित किया। देखिए त्रिकोण जैसा शेप हो रहा था, ठीक है, यहाँ पर जो बैठा था वो प्रतिहार था, यहाँ पर पाल था और यहाँ पर था राष्ट्रकूट, ठीक है। इंडिया के मैप में ये तीनों आपस में लड़ रहे थे, यहाँ पर बीच में था कन्नौज, है ना। हर्षवर्धन मर गया, उसकी राजधानी थी ये कन्नौज। इसको लेने के लिए ये तीनों आपस में लड़ते रहे करीबन 200 साल तक। कितने साल तक बच्चों? 200 साल तक। इतना लड़ गए कि आपस में थक गए। तो ये जो राष्ट्रकूट था ये जीतने के बाद भी इसने उस जगह को छोड़ दिया कि अब मैं इस पे राज नहीं करूँगा, रहने देता हूँ। और जो प्रतिहार था वो इस जगह को अपना राज वो बना लेता है, राजधानी बना लेता है, ठीक है। क्योंकि काफ़ी साल हो गए थे लड़ते लड़ते, बहुत सारी चीज़ों का नुकसान भी हो रहा था।
राष्ट्रकूट को लगा कि कुछ मतलब नहीं है उस चीज़ को जीतने से, इसलिए उस चीज़ को छोड़ देता है, है ना, कन्नौज को छोड़ देता है और वहाँ पर ये जो प्रतिहार है ये वहाँ पर अपना राज्य जमा लेते हैं। इनके बीच में 200 साल तक लड़ाई होती है। तो 200 साल के बीच में कभी राष्ट्रकूट जीत जाता है, कभी प्रतिहार नरेश जीत जाता है, कभी ये जो पाल वंश है कभी ये जीत जाते हैं। लेकिन सबसे आखिरी में किसके अधिकार में जाती है वो जगह? प्रतिहार नरेश के अधिकार में जाती है। ध्रुव को धारावर्ष भी कहा जाता है, ठीक है। गोविंद तृतीय ने त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर चक्रायुध एवं उसके संरक्षण धर्मपाल तथा प्रतिहार वंश के शासक नागभट द्वितीय को पराजित किया था, ठीक है। इसने क्या किया, देखिए गोविंद तृतीय, इस चीज़ को याद रखना, ये पूछा जाता है, जो गोविंद तृतीय है इसने बहुत अच्छा काम किया था, जो लड़े और इतना त्रिपक्षीय संघर्ष, त्रिपक्षीय मतलब तीन राजाओं का संघर्ष हो रहा था कन्नौज पर अपना अधिकार जमाने के लिए। तो ये जो गोविंद तृतीय है इसी ने धर्मपाल, ये जो पाल का जो एक राजा है पाल वंश का धर्मपाल, और प्रतिहार वंश का है नागभट द्वितीय, इन दोनों को हरा दिया था और इसने जीत लिया था कन्नौज का। लेकिन कुछ समय बाद फिर आपस में लड़ने लग गए, फिर ऐसा हार जीत चलती रही, ठीक है। पल्लव, पांड्य, केरल एवं गंग शासकों के संघ को गोविंद तृतीय ने नष्ट कर दिया था, ठीक है। किस किस को? पल्लव, पांड्य, केरल एवं गंग शासकों को, ठीक है। इतनी सारों को भी इन्होंने नष्ट किया और यहाँ पर अपनी जगह बना ली। अमोघ वर्ष जैन धर्म का अनुयायी था। उसके बाद आता है अमोघ वर्ष, ठीक है। ये जैन धर्म क्या था? अनुयायी था। इसने कन्नड़ में कविराज मार्ग की रचना की थी। इसने क्या किया? कन्नड़ में कविराज मार्ग की रचना की थी। किसने? अमोघ वर्ष ने, याद रखना। आदि पुराण में के रचनाकार जिनसेन, गणिता सार संग्रह के लेखक महावीराचार्य महावीराचार्य एवं अमोघ वृत्ति के लेखक सत्कायना अमोघवर्ष के दरबार में थे, ठीक है। याद रखना कौन कौन रहता था। देखो आदि पुराण का रचनाकार कौन है? जैन सिन, जिनसेन। कौन है? जिनसेन, ठीक है। आदि पुराण के रचनाकार है जिनसेन। गणिता सार संग्रह के लेखक है महावीराचार्य, है ना। अमोघ वृत्ति के लेखक है सत्कायना। अमोघ वर्ष के दरबार में ये सब रहते थे, ठीक है। इस चीज़ को याद रखना, ये रचनाकार पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट। अमोघवर्ष ने तुंगभद्रा नदी के जल समाधि लेकर जीवन का अंत किया, ठीक है। कहाँ? तुंगभद्रा तुंगभद्रा नदी में जल समाधि ले ली और अपना अंत कर लिया। इंद्र तृतीय ने के शासन में अरब निवासी अल मसूदी भारत आया, ठीक है। याद रखना कौन आया था? अरब का निवासी अल मसूदी भारत आया। इसने तत्कालीन राष्ट्रकूट शासकों को भारत का सर्वश्रेष्ठ शासक कहा।
राष्ट्रकूट वंश का अंतिम महान शासक था कृष्ण तृतीय। इसी के दरबार में कन्नड़ भाषा के कवि पौन रहते थे, जिन्होंने शांति पुराण की रचना की थी। ठीक है, याद रखना, ये जो कृष्ण तृतीय है इसके दरबार में कौन रहता था? कन्नड़ भाषा का कवि पौन रहता था और इसने क्या लिखी थी? शांति पुराण की रचना की थी। वंश की शाखा वापती, वैगी, कल्याणी चालुक्य दक्षिण और मध्य भारत में राज करने वाले शासक थे, जिनका प्रभुत्व छठी से बारहवीं शताब्दी तक रहा। ठीक है, इन्होंने छठी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक शासन किया। जितने भी अभी तक हम वंश पढ़ रहे हैं इन सब ने इसी ड्यूरेशन में छठी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक ही ज़्यादातर अपना अच्छा शासन किया था। ठीक है, इसलिए आपस में इतना ज़्यादा लड़ रहे थे क्योंकि ये जितने भी वंश हैं सब इस समय बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हुआ करते थे। इतिहास में चालुक्यों के परिवारों का उल्लेख आता है। इनमें सबसे पुराना वंश था बादामी चालुक्य वंश कहलाता है, जो छठी शताब्दी के मध्य से वापती आधुनिक बादामी में सत्ता में था। ठीक है, इनको और explain करूंगी, अभी सिर्फ एक ओवरव्यू देती हूँ आपको। कालांतर में बादामी चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु के उपरांत पूर्वी दक्कन में चालुक्यों का एक अलग राज अस्तित्व में आया, जिसके राज्यों की पूर्वी चालुक्य कहा जाता था। ठीक है, देखो सबसे पहले कौन से थे ये? बादामी, जिसे वातापी भी कहते हैं। ठीक है, वातापी या बादामी दोनों एक ही है। पहले वो थे, उन्होंने राज किया। धीरे धीरे, कालांतर मतलब क्या होता है? आगे चलकर, कालांतर मतलब आगे चलकर, आगे चलकर जो ये बादामी जो चालुक्य थे, इनका एक राजा है पुलकेशिन द्वितीय, इसके मर जाने के बाद, है ना, काफ़ी समय हो गया, बहुत लंबा ड्यूरेशन हो गया, लेकिन कोई भी ऐसा राजा नहीं था जो वापस इन चालुक्य के राज्य को स्थापित कर सके, इसलिए बहुत लंबा ड्यूरेशन हो गया। तो चालुक्य द्वितीय के बाद बहुत समय बाद पूर्वी चालुक्य बने। ठीक है, पूर्वी चालुक्य बन गए, है ना। ये धीरे धीरे कहाँ चले गए? दक्कन में चले गए थे लोग। ये लोग वैगी से सत्ता चलाते थे और इनका राजपाट ग्यारहवीं शताब्दी तक चला। ठीक है, अब देखिए बादामी के बाद पुलकेशिन द्वितीय के बाद ये पूर्वी चालुक्य कहलाने लग गए। ठीक है, और ये वैगी से सत्ता चलाते थे अपने, इसलिए इनको वैगी चालुक्य भी कहते हैं। बाकी है पूर्वी, ठीक है, एक ही है दोनों का मीनिंग, पूर्वी चालुक्य और वैगी चालुक्य, है ना, क्योंकि इनकी राजधानी वैगी थी इसलिए ये वैगी चालुक्य अपने आप को कहते थे। दसवीं शताब्दी में कल्याणी आधुनिक वासव कल्याण में एक तीसरे चालुक्य वंश का उदय हुआ जो पश्चिमी चालुक्य कहलाते थे। इनका शासन बारहवीं शताब्दी तक चला। ठीक है, मैप में मैंने आपको बताया है।
देखिए यहाँ पर मैप में है ना, ये सबसे पहले यहाँ पर ये वातापी चालुक्य हुआ करते थे, ठीक है। धीरे धीरे पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु के बाद ये यहाँ चले गए वैगी में, ठीक है, इसलिए इनको पूर्वी चालुक्य भी कहते हैं। उसके बाद ये वापस इधर आए, यहाँ पर ये कल्याणी में वापस आ गए, जिसे पश्चिमी चालुक्य के नाम से कहते थे, ठीक है। इनके बीच में काफ़ी लंबा समय हुआ है, ठीक है, वापस से सत्ता में आने के लिए, लेकिन इनको इसी नाम से जाना जाता है, इसलिए इनका नाम अलग-अलग तरीके से लिया जाता है, क्योंकि ड्यूरेशन अलग होता है इनका, ठीक है, टाइम पीरियड अलग होता है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। ये तीनों चालुक्य वंशों के बीच रक्त का संबंध होता है। मैंने बताया ना आपको कि ये देखो, एक और बार बता देती हूँ। जैसे सबसे पहले थे वातापी, है ना, इनका जो एक राजा था वो उसकी मृत्यु के बाद उसका ही खुद का भाई जो होता है ना, वो वैगी चालुक्य वैगी पे जाकर अपना अधिकार जमाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, बहुत सारे साल हो जाते हैं तो काका के बेटे, बेटे के बेटे, है ना, फिर उन काकाओं के बेटे, इस तरह से वंश अलग-अलग हो जाते हैं। एक जैसे पिता है, उनके दो बेटे हैं, है ना, इधर एक काका हो गया, एक काका हो गया, अब इनके भी बच्चे हो गए, इनके भी बच्चे हो गए, तो इस तरह से वंश चलता है, जो ये दूसरा पश्चिमी कल्याणी वंश के नाम से आता है, ठीक है। इनके बीच में है तो बर्ड ब्लड रिलेशन ही है इन लोगों के बीच में, कहीं ना कहीं एक दूसरे के पूर्वज ही होते हैं, ठीक है। देखिए एक और बार मैप में बता देती हूँ। यहाँ पर है ये चौल, यहाँ पर है ये पल्लव, यहाँ पर है ये पांड्य, ठीक है, और यहाँ पर है ये राष्ट्रकूट, ठीक है। ये जो चौल थे यहीं से यहाँ पर श्रीलंका पे अधिकार किया, फिर मालदीव ने, फिर ये जगह जगह पर यहाँ पर इसने अधिकार भी किया था, ठीक है। चालुक्य वंश वातापी के बारे में अगर पढ़ते हैं तो कौन-कौन से प्रमुख शासक है इसमें देखिए, पुलकेशिन प्रथम, कीर्तिवर्मन, पुलकेशिन द्वितीय, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है द्वितीय, है ना, विक्रम आदित्य, विनयादित्य एवं विजयादित्य। चलिए, जयसिंह ने वातापी के चालुक्य वंश की स्थापना की। किसने? जयसिंह ने। कहीं कहीं दूसरा नाम भी आता है, जिसकी राजधानी वातापी बीजापुर के निकट थी। इसमें सबसे प्राप्ति राजा पुलकेशिन द्वितीय हुआ। कौन सा सबसे ज़्यादा जो प्राप्ति राजा था वो था पुलकेशिन द्वितीय। महाकूट स्तंभ लेख से प्रमाणित होता है कि पुलकेशिन द्वितीय बहु स्वर्ण एवं अग्निष्टोम यज्ञ संपन्न करवाया था, ठीक है। अग्निष्टोम दो इसने यज्ञ करवाए थे, एक का नाम है बहु सुवर्ण एवं अग्निष्टोम यज्ञ, ठीक है। किसने करवाया था? पुलकेशिन द्वितीय ने करवाया था। यज्ञ क्यों करवाया करते थे ये लोग? ताकि ये कुछ अच्छा और प्राप्त कर सके, किसी साम्राज्य को, अपने साम्राज्य को बढ़ाना हो, किसी दूसरे राज्य पर अधिकार करना हो, तो यज्ञ करवाया करते थे।
जिनेंद्र का मैं मेगुती मंदिर पुलकेशिन द्वितीय ने बनवाया था, ठीक है। कहाँ का? जिनेंद्र का मेगुती मंदिर, ठीक। पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराकर परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। देखिए हर्षवर्धन निकला था विजय करने के लिए दक्षिण एरिया पर, ठीक है, लेकिन उस समय कौन बैठे थे? पुलकेशिन द्वितीय वहाँ पर बैठा था। इसने आगे आने नहीं दिया था हर्षवर्धन को और हरा दिया था, ठीक है। चालुक्य वंश वहाँ ऊपर बैठा होता है ना, मैम आपको बताया कि ऊपर वातापी बैठा हुआ था, तो इसने क्या आने नहीं दिया था हर्षवर्धन को, दक्षिण भारत का हिस्सा जीतने नहीं दिया था। इसी वजह से दक्षिण हिस्सा बच गया, वरना ये भी इन्हीं राजाओं के अधिकार में चला जाता। ये इंपॉर्टेंट है ये लड़ाई, है ना। और कौन सी नदी के किनारे पर ये लड़ रहे थे? ये नर्मदा नदी के तट पर लड़ रहे थे, है ना। हर्षवर्धन वाली वीडियो में इसको मैंने explain किया है। इसने दक्षिणा पथेश्वर की उपाधि भी धारण की थी। पल्लव वंशी शासक नरसिंह वर्मन प्रथम ने पुलकेशिन द्वितीय को लगभग 642 ईस्वी में परास्त किया और उसकी राजधानी बादामी पर अधिकार कर लिया, ठीक है। देखो अब क्या होता है, बीच में आपस में लड़ रहे थे, तो एक लड़ाई ऐसी भी थी कि जो पल्लव का जो वंश था, है ना, नरसिंह वर्मन, इसने क्या किया, पुलकेशिन द्वितीय को हरा दिया, लगभग परास्त कर दिया और उसकी राजधानी बादामी पर अधिकार कर लिया। अब बीच में क्या होता है कि ये अभी हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं, चालुक्यों के बारे में पढ़ रहे हैं। अभी इन चालुक्यों के जाने के बाद कौन आ जाता है, पल्लव आ जाता है। कौन सा वंश आता है, पल्लव वंश आ जाता है उनकी जगह पर। संभवतः इसी युद्ध में पुलकेशिन द्वितीय मारा गया। इसी विजय के बाद नरसिंह वर्मन ने वातुपी कोंड की उपाधि धारण की, ठीक है। नरसिंह वर्मन की वीडियो वो वाले में हमने अभी आपको बताया है। अहोल अभिलेख का संबंध पुलकेशिन द्वितीय से है, ठीक है, इसको याद रखना, क्वेश्चन बनेगा। अहोल अभिलेख का संबंध पुलकेशिन द्वितीय से है। लेखक लवी रवि कीर्ति अजंता के एक गुहाचित्र में फारसी दूत मंडल को स्वागत करते हुए पुलकेशिन द्वितीय को दिखाया गया है, ठीक है, है ना। अजंता की एक गुफा है, उसमें चित्र बनाया गया है कि फारसी का एक दूत का मंडल है, उसका स्वागत कर रहा है। कौन? पुलकेशिन द्वितीय, है ना। पुलकेशिन द्वितीय फारसी के दूतों का दूत का मंडल है, उनका स्वागत करता है। वातापी का निर्माणकर्ता कीर्तिवर्मन को माना जाता है, ठीक है। कौन है? कीर्तिवर्मन। देखिए कहीं पे कीर्तिवर्मन लिखा हुआ है, कहीं पर दूसरा नाम भी लिखा हुआ है। मालवा को जीतने के बाद विनयादित्य ने सल्कोत्रपथ नाथ की उपाधि धारण की। विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल में ही दक्कन में अरबों ने आक्रमण किया था, ठीक है, इसको याद रखना। विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल में ही दक्कन के अरबों ने आक्रमण किया था।
इस आक्रमण का मुकाबला विक्रमादित्य के भतीजे पुलकेशी ने किया। किसने? पुलकेशी ने किया। कौन है ये? विक्रमादित्य का भतीजा। इस अभियान की सफलता पर विक्रमादित्य द्वितीय ने इसे अवनिजनाशय की उपाधि प्रदान की। किसकी? अवनिजनाशय की। ठीक है, ये उपाधि देखो मैंने बताया था ना आपको कि उपाधि क्यों दी जाती थी, या तो कुछ जीत जाते थे, है ना, किसी भी चीज़ में वो जीत जाते थे युद्ध में, तो ये उपाधियां धारण करते थे। उपाधियों से पता चलता है कि उन्होंने कितने युद्ध जीते थे। विक्रमादित्य प्रथम की प्रथम पत्नी लोक महादेवी ने पटदकल में विरूपाक्ष महादेव मंदिर तथा उसकी दूसरी पत्नी त्रिलोक्य देवी ने त्रिलोकेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया। ठीक है, किसने? देखिए विक्रमादित्य की दो पत्नियां होती हैं, उसमें से एक जो महादेवी है उसने पटदकल में विरूपाक्ष महादेव मंदिर का निर्माण करवाया और दूसरी त्रिलोक्य ने त्रिलोकेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया। इस वंश का अंतिम राजा होता है कीर्तिवर्मन द्वितीय। इसे इसके सामंत दंती दुर्ग ने परास्त कर एक नए वंश राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की। ठीक है, इनके बाद कौन आता है? राष्ट्रकूट वंश आता है। ठीक है, देखिए चालुक्य गए, चालुक्य के बाद आए पल्लव, पल्लव के बाद आए राष्ट्रकूट, है ना, याद रखना। ठीक है, तो ये जो दंती दुर्ग है ये राष्ट्रकूट वंश का है, है ना, इसे ये इसका सामंत होता है कीर्तिवर्मन का, है ना, और ये इसको हराकर यहाँ पर अपना वंश चलाता है। अहोल के मन, को मंदिरों का शहर कहा जाता है, है ना, अहोल को मंदिरों का शहर कहा जाता है। अब चालुक्य वंश वैगी के बारे में पढ़ते हैं। इस वंश के प्रमुख शासक थे जयसिंह प्रथम, इंद्रवर्धन, विष्णुवर्धन, जयसिंह द्वितीय एवं विष्णुवर्धन। इस वंश की स्थापना पुलकेशिन द्वितीय के भाई कुब्ज विष्णु विष्णुवर्धन ने की, जिसने अपनी राजधानी पिष्टपुरा से वैगी स्थानांतरित की। ठीक है, वैगी इनकी राजधानी थी इसलिए इनको वैगी चालुक्य कहा जाता था। और ये पुलकेशिन जो द्वितीय है उनका भाई है विष्णुवर्धन, है ना, वही होता है जो यहाँ पर अपनी एक नई शाखा चलाता है। इस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक होता है विजयादित्य तृतीय। दसवीं सदी में वे कमज़ोर हो गए और चोलों के सहयोगी बन गए। ठीक है, दसवीं सदी में क्या होता है, जो ये चोल राजा होते हैं ना, इनके सहयोगी बन जाते हैं, मतलब ये इनके इनका साथ लेते हैं और धीरे धीरे उनके साथ में ही अपना राज्य का देखरेख करते हैं। वेंगी के चालुक्य वंश का संस्थापक विष्णुवर्धन था। ठीक है, कौन है विष्णुवर्धन? विष्णुवर्धन पुल पुलकेशिन द्वितीय का भाई होता है। इसकी राजधानी वेगी आंध्र प्रदेश में थी। इस वंश की सबसे प्राप्ति राजा विजयादित्य द्वितीय था, जिसका सेनापति पंडरंग। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई। देखिए अब चालुक्य वंश कल्याणी के बारे में बात कर लेते हैं। चालुक्य वंश कल्याणी के प्रमुख शासक हुए तेलप प्रथम, तेलप द्वितीय, विक्रमादित्य, जयसिंह, सोमेश्वर, सोमेश्वर द्वितीय, विक्रमादित्य फोर्थ, सोमेश्वर तृतीय एवं तेलप तृतीय। ठीक है, कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना तेलप द्वितीय ने की थी। राजधानी इनकी थी मान्यखेट। क्या थी? मान्यखेट। सोमेश्वर प्रथम ने मान्यखेट से राजधानी हटाकर कल्याणी कर्नाटक को बनाया। ठीक है, अब जब सोमेश्वर होता है ये क्या करता है, इसकी जो पहली राजधानी होती है मान्यखेट, इसको हटाकर कर्नाटक में स्थापित कर लेता है। इस वंश का सबसे प्राप्ति राजा होता है विक्रमादित्य फोर्थ। कौन होता है? विक्रमादित्य फोर्थ, है ना। विह्वल एवं विज्ञानेश्वर विक्रमादित्य फोर्थ के दरबार में ही रहते हैं। ठीक है, याद रखना, विह्वल एवं विज्ञानेश्वर ये दोनों विक्रमादित्य के दरबार में ही रहते हैं। ठीक है, ये रचनाकार है, लिखते हैं कुछ ना कुछ। मिताश्रा नामक ग्रंथ की रचना महान विधिवेत्ता विज्ञानेश्वर ने की थी। ठीक है, याद रखना, मिताश्रा एक बुक है जिसमें हिंदी विधि ग्रंथ, यज्ञ वल्क्य स्मृति पर व्याख्या की गई है, है ना, यज्ञवल्क्य स्मृति पर व्याख्या की गई है मिताश्रा बुक में। ये किसने लिखी है? ये लिखी है विज्ञानेश्वर ने। ठीक है, और विज्ञानेश्वर किसके दरबार में रहते थे? विक्रमादित्य फोर्थ के दरबार में। विक्रमादित्य के ऊपर एक बुक भी लिखी गई है जो लिखी है विह्वल ने। किसने? विह्वल ने। क्या नाम है उस बुक का नाम? देखिए, विक्रमान देव चरित्र। क्या नाम है? विक्रमांक देव चरित्र, है ना, ये बुक का नाम है विक्रमांक देव चरित्र की रचना विह्वल ने की थी। इसमें विक्रमादित्य फोर्थ के जीवन पर प्रकाश डाला गया है। ठीक है, अभी आपको बताया विक्रमादित्य फोर्थ के ऊपर बुक लिखी गई है। ये ना पूछा जाता है जिसके ऊपर बुक लिखी गई है, जिसकी जीवनी लिखी गई है ना, उस पर क्वेश्चन तो बनते ही बनते हैं। क्या नाम है इस बुक का? नाम है विक्रमांक देव चरित्र, जो विह्वल ने लिखी है विक्रमादित्य फोर्थ के ऊपर। अगर आपने वीडियो को ध्यान से सुना है, अच्छी तरह से समझा है, तो इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आंसर्स अब मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करवाऊंगी, आप उनको बिल्कुल सही करोगे। ठीक है, मैं 60 से भी ज़्यादा क्वेश्चन आंसर कवर कराऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। अगर यहाँ पर मैं लेती तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा। जब तक के लिए थैंक यू.